प्यारे बच्चों, बेला, गुलाब, जूही, चंपा, चमेली सभी फूलों की खुशबू और इनकी रंगत अलग अलग होती है। ठीक ऐसे ही हर बच्चे में अलग अलग प्रतिभाएँ छिपी हुई हैं, बस उन्हें पहचानना होगा। खुद बच्चे को और बच्चे के गुरु यानी शिक्षक को। विद्यालयों में प्रतिवर्ष खेलों का आयोजन किया जाता है। बेसिक स्कूलों के माध्यम से न्याय पंचायत स्तर से आरंभ कर क्रमशः ब्लॉक स्तरीय, जनपद स्तरीय, मंडल स्तरीय, राज्य स्तरीय और राष्ट्रीय स्तर से लेकर अंतरराष्ट्रीय स्तर तक विभिन्न खेल जैसे दौड़, ऊँची कूद, लंबी कूद, कबड्डी खो खो गोला फेंक, चक्का फेंक, तीरंदाजी आदि प्रतियोगिताएँ बच्चों के लिए एक सुनहरा मौका होती हैं। खुद को अलग अंदाज में साबित करने के लिए या यूँ कहें कि यदि आपका मन पढ़ाई में गंभीर नहीं है तो खेल में रमा लो। बचपन में आपके पास बहुत से रास्ते हैं, कोई भी वो रास्ता दिल से अपनाओ जिसकी मंजिल आपका भविष्य सुनहरा करे। सबसे बेहतर तरीका है उन लोगों के बारे में जानिए जो दुनिया में विपरीत परिस्थितियाँ होने के बावजूद भी आसमान को छू गए, जिनमें कुछ चुनिंदा नाम ये भी हैं, जैसे मिल्खा सिंह, गुरबचन सिंह रंधावा, पीटी उषा, हिमा दास, आशा राय, कुनु मोहम्मद, दुती चंद, उसैन बोल्ट आदि। ये वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने दौड़ को अपना माध्यम बनाया और दौड़ दौड़ कर विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न पदों पर आसीन हुए और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम रोशन किया। बच्चों, आपको बचपन से ही बहुत संघर्ष करना होगा, तब आप जाके कुछ बन सकते हो। आपको सुबह जल्दी उठकर योगा करना चाहिए, दौड़ लगाना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए और ये काम आप जब प्रतिदिन करेंगे तभी आप एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण कर सकेंगे। और बच्चों, एक छोटी सी कहानी आपको मिल्खा सिंह के बारे में बताते हैं। मिल्खा सिंह जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के धावक थे, धावक यानी रेस लगाने वाले थे, दौड़ लगाने वाले थे और इसके साथ ही साथ ये अपनी सेना में, भारतीय सेना में भी बहुत उच्च पद पर आसीन थे। इनका जन्म 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में गोविंदपुर एक छोटा सा गांव जो कि अब पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में पड़ता है, इसमें हुआ था। और जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो बच्चों दंगे हुए थे उस समय बहुत ज़्यादा, जिसमें इन्होंने अपने माता पिता को खो दिया और ये बचपन में ही अनाथ हो गए। जैसे तैसे ये पाकिस्तान से भारत आ गए ट्रेन के माध्यम से और इन्होंने कुछ कर गुजरने की ठान ली बचपन से ही। इनका स्कूल इनके घर से 10 किलोमीटर दूर था। तो बच्चों ये प्रतिदिन सुबह दौड़ लगाकर अपने स्कूल जाते थे और जब छुट्टी होती थी तो दौड़ लगाकर ही घर वापस आते थे। और इस तरह से प्रतिदिन इनको 20 किलोमीटर दौड़ना निश्चित था, तय था। तो इस तरह से इन्होंने बचपन से ही दौड़ का रास्ता अपनाया और दौड़ को अपना शस्त्र बनाया और इन्होंने आखिर में पूरी दुनिया भर में बहुत ही नाम कमाया, जो कि आज ये हमारे बीच नहीं है। तो इसी तरह से बच्चों, आप भी जीवन में कुछ भी कर सकते हो, बस आपको अपने अंदर की क्षमता और अपने अंदर की लगन और रुचि का पता करना है कि आपको किस काम में मन लगता है, दिल लगता है, बस उसी काम में आप जुट जाइए।